सत संग से सोधी आवे नहीं जीव चोरासिम जावे सत संग से सोधी आवे नहीं जीव चोरासिम जावे अब में तोह द्वे सोर राग हो राग या उमर व तेरी जाली अब में तोह द्वे सोर राग हो राग या उमर व तेरी जाली पुन्यात्मों ये मानुस जिनम कितना दुरलब है और मनुस जीवन के अंदर फिर सत गुरू मिलना ये अती दुरलब है शिरीमत भगवत गीता अध्धाय नमबर साथ के सलोक नमबर बारा से लेकर पंदरा तक गीता ग्यान दाता कहता है कि जो तिन्नों गुनों की बगची करते हैं रजगुन बरमासत गुन विसनु तमगुन शिर जी इस तर गुन में माया के दौरा जिनका ग्यान हरा जा चुका है वो मेरी भक्ती भी नहीं करते हैं उनके बारे में कहा है कि ये राक्स सबाव को धारन किये वे मनुश्यों में नीच दूसीत करम करने वाले मूरक मेरी साधना भी नहीं करते ये कौन बोल रहा है श्रीमत बगुत गीता का ग्यान ये काल बोल रहा है ये बरम बोल रहा है ये सरपुरस बोल रहा है और श्री करशन के श्रीर में परवेश करके बोल रहा है परेतवत फिर ये कहता है साथ में जैके सोला से लेकर सोला सतरा अठारा तीन स्लोकों में कहता है जो मेरी भक्ती करते हैं वो चार परकार के होते हैं अर्थार्थी, आर्थ, जग्यासू और ग्यानी है अर्थार्थी तो वो होते हैं जो धनलाब के लिए अनुष्ठान करते हैं धार्मिक अनुष्ठान तो जो बिर्म साधना है इज्यार परकार के बिर्म साधना करते हैं वो धार्मिक अनुष्ठान जो करते हैं वो वेदों के मंतरों से ही करते हैं वो किसी अन्य गरंथ का सहोग नहीं लेते वो जैसे जैगनेश, जैगनेश, देवा कहते हैं इस तरह के आर्थी वो नहीं करते जो ब्रह्म सादक हैं वो चार परकार के हैं उनमें से अर्थार्थी और आर्थ और जैगैसू, ये वेदों पर विश्वास करने वाले होते हैं और चौथा गैनी अर्थार्थी तो ये है जो हर धनलाब के लिए कोई अनुशान करता है तो वेदों के मंतरों से ही करता कराता है ऐसे ही आर्थ जो संकट निवारण के डिये भी वेद मंतरों को ही आधार मानता है उन्हें के आधार से नुष्णान करता है जग्यासू वो होता है जो बगवान के विलिए घर से निकलता है जैसे भी उनको संत मिलते हैं उनसे ग्यान ग्यान करके स्वेम वक्ता पाक जाता है अपना जीवन नास कर जाता है ये तीन्नों विर्थ कर दिये चौथा जो बता है ग्यानी है ग्यानी उसे कहते हैं जिसको ये पता लग गया कि मनुस जीवन बार बार नहीं मिलागा और मुनुस जीमन का मूल उदेश से है आत्म के लान करवाना और मौक्स प्राप्ति करना और उनको ये भी ग्यान हो जाता है कि मौक्स प्राप्ति केवल सम्रत वगवान उस कम्पलीट गौड अल्लाहु अक्बर की भक्ती करने से ही संभव है अन्य देवताओं की पूजा से नहीं तो गीता ग्यानदाता कहता है कि गयननी जो है वो मुझे अच्छे लगते हैं उनको मैं अच्छा लगता हूँ यह हैं क्योंकि वो मेरी भक्ती करते हैं ब्रहम की वो अन्य देवता में आएफ्धा नहीं रखते लेकिन फिर साथ में जाए के अठार्वे स्लोक में कहा है ये ग्यानी आत्मा जिन्होंने ये सोच लिया कि मुनुस जीवन बार बार नहीं मिलता मुक्स हुआ तो सफलता है इस मुनुस जीवन की अन्यत्था नहीं है और उनको ये भी ग्यान हो गया कि मुनुस जीवन बार बार नहीं मिलता और मुक्स के लिए केवल पूर्ण प्रमात्मा की भग्ती ही करनी होती है अन्यत्य की नहीं तो इसमें क्या बता है कि इन चोथी परकार के जो ग्यानी है इनको चोथे ज्धाय के 32 और 34 मवरनित वो तत्व दर्शी संत ना मिलने से इन्होंने अपने आप वेदों का निश्क्रस निकाल लिया यदर्वेद अज्धाय नंबर 40 के मंतर नंबर 15 में कहा है कि ओम कर्टू समर किल्बे समर कर्टू समर ओम नाम का जाब काम करते करते सिमन करो विसेश कसक के साथ सिमन करो और मुनस जीवन का मूल करते हो जान के ओम का सिमन करो तो ये ओम नाम है बर्म का और उन्होंने गलती से मान लिया उस पूर्ण बर्म का कम्पलीट गॉड का परमक्सर बर्म का अब कहते हैं गुरु बिन बेद पढ़ है जो प्राणी समझे न सारे रहे अग्यानी सत्गुरु बिन का हुन पाया ग्याना जो थो था बुस छड़े मूड किसाना गुरु बिन सत्गुरु बिन का हुन पाया ग्याना और जो थो था बुस छड़े मूड किसाना गुरु बिन बेद पढ़ है जो प्राणी समझे न सारे रहे अग्यानी अब ये जितने भी रिसी महरिसी आज तक हुए हैं ये कम्प्रीटली अग्यानी थे इनको तत्वस दर्शी संत वो गुरु नहीं मिले जो यजुर वेद जह नमबर 40 के मंतर नमबर 10 में कहा है वेद गयानदाता वही है जो गीता गयानदाता ब्रहमह सरपुर से उसमें लिखा हुआ है कि कुछ तो परमात्मा के विसे में कहते है वो संभवात संभवात माने जनम लेकर आने वाला शिरी राम शिरी किरसन या अन्य जो आठ या चौबिस अवतार बताए गए है नो या दस चौबिस अवतार बताए गए उन्हों ऐसे आता है और कुछ मानते हैं ऐसे मभवात वो जनम नहीं लेता उत्पन होता ही नहीं अर्थात वो अजनमा है निराकार है कुछ ऐसा बोलते हैं उसके विसे में कहा है कि परमात्मा साकार है निराकार है या जनम लेता है नहीं लेता है वो कैसा है उसकी जानकारी तत्वदर्सी संत धीरानाम लिखा उसमें धीरानाम जिनका ग्यान सथिर हो तत्वदर्सी संत बताते हैं उन से सुना इनकी बुदी पर पत्थर पड़ गए कि वेद ग्यान दाता तो कहता है कोई और है तत्व दर्शी संत है जो इन वेदों से हटकर ग्यान देगा वो उनके समझ में आया नहीं और यदुर वेद जायर नंबर चालिस के मंतर नंबर सत्रा में सफ्ष्ट किया है वेद ग्यान दाता कहता है कि वो परमातमा तो प्रोक्स है वो तो गुपत है वेद ग्यान दाता स्वम कहता है यदुर वेद जायर नंबर चालिस के मंतर नंबर सत्रा में कि वो परमातमा तो गुपत है वो तो प्रोक्स है उपर रहता है और मैं बर्म हूँ मेरा ओम नाम है और मैं खम बर्म एहम ओम खम बर्म मैं बर्म खम माने दिव आकाश रूपी बर्म लोक मैं वहां रहता हूँ मेरा ओम नाम है तो पुन्यात्मा इसलिए प्रमेश्वर ने कहा अपने सुख समवेद में बाई गुरु बिन काहुन पाया ग्याना जो थो था बुस छड़े मूड किसाना गुरु बिन बेद पढ़ है जो प्राणी समझे नसार रहे अग्यानी तो यह सभी अग्यानी थे आज तक के जितने रिशी मेह रिशी मंडलेश्वर केवल उनस महाफुर्सों को छोड़ कर जिन को प्रमात्मा प्राप्ट हुआ और प्रमात्मा उनके प्रियतन से प्राप्ट नहीं हुआ वो अपने विद्धान अनुसार स्वयम ही आता है जैसे रिगवेद मंडल नंबर नो सुक्त श्यासी के मंतर चब्वीस और सटाइस में रिगवेद मंडल नंबर नो सुक्त ब्यासी मंतर एक दो तीन में रिगवेद मंडल नंबर नो सुक्त चम्मन के मंतर तीन में रगवेद मंदल नम्बर नोग सुक्त बीस मंतर एक में, रगवेद मंदल नम्बर नोग सुक्त नाइटीपोर तुरानवे के मंतर एक में, रगवेद मंदल नम्बर नोग सुक्त पिचानवे के मंतर नम्बर दो में, रगवेद मंदल नम्बर नोग सुक्त एक मंतर आट और में और भी अनेकों सिथानों पर हैं परमात्मा की महिमा लिखी है कि वो कवीर देव परमात्मा वो परमक्सर ब्रम है सर्व उत्पादक है सब आत्माओं का सर्दन करने वाला भी वही है और सभी ब्रमात्मा का सर्दनार वही है और वो उपर के लोक में रहता है उपर के लोको के आता है अच्छी आत्माओं को मिलता है उनको उपदेश देता है तत्व ग्यान सुनाता है और वो कवियों की तरह आसड़ करता है और अपने मुख कमल से उच्छे सोर में बोल बोल कर ये तत्व ग्यान की अमरवानी लोकोक्तियों के मादम से कविताओं के मादम से सबदाल की इतव कवियों के माद्धऊं से बोल-बोल कर सुनाता है। और एक परस्चित कवी की उपधी प्राम्त करता है। लोग ते कविताओं के माद्धम से dhohon सुमदालियों की माद्धम से नगी उन्हें प्रस्चित कव्यांति करने के भी एक परसिद कवियों में से भी एक कवी कहलाता है लेकिन वो होता है परमात्मा परसिद के बता है